Hello and welcome to Telly Talkies दोस्तों bigg boss OTT के घर के अंदर सुबह सुबह शुरू हो गई है kritika मलिक। वो kritika मलिक जिसका पति ये कहता है कि इस घर के अंदर लड़कियाँ छोटे कपड़े नहीं पहन सकती, वो बैकलेस कपड़े पहनकर फिर से sai ketan राव पे डाल रही हैं डोरे। और यहाँ पर अपने पति के सामने sai ketan राव से पूछ रही हैं, मैं कैसी लग रही हूँ और मैं क्या पहनूं? चलिए पूरी खबर आपको विस्तार से बताते हैं, क्योंकि शर्म से झुक गई sai ketan राव की नजरें। क्या हुआ है, कैसे हुआ है, पूरी खबर हम आपको बताएँगे, लेकिन उससे पहले आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को आप जरूर दबा दें। दोस्तों, बिग बॉस के घर के अंदर sai ketan राव एक खानदानी लड़का है, एक शरीफ और डिसेंट जेंटलमैन है, ये हमने कई बार देखा भी है। लेकिन अब ऐसे में यहाँ पर kritika मलिक अपना कहीं ना कहीं अगला निशाना sai ketan राव को बना रही है। सुबह सुबह जिम एरिया के पास जाती है यहाँ पर kritika मलिक और वहां पर अरमान और sai ketan राव वर्कआउट कर रहे होते हैं। जो अरमान मलिक अपनी बीवी के लिए ये कह रहा था कि हमारी बीवी ने छोटे कपड़े पहनने छोड़ दिए क्योंकि यहाँ पर वो सेफ नहीं है, वही kritika मलिक सुबह सुबह छोटी छोटी निक्की निक्की निक्कर पहनकर और बैकलेस एकदम बॉडी हगिंग, जिसमें से उसके बॉडी के हर पार्ट की शेप आ रही हो, ऐसे टॉप को पहनकर और शॉर्ट्स को पहनकर जिम एरिया में वर्कआउट करने के लिए जाती है। वहां पर sai ketan राव भी होता है और ऐसे में वो sai ketan राव से पूछती है, ना कि अपने पति से, कैसी लग रही हूं मैं। sai ketan राव अवॉइड कर देता है, इग्नोर कर देता है, लेकिन तब भी यहाँ पर kritika नहीं रुकती और फिर कहती है, मेरा ये टॉप अच्छा लग रहा है ना सई? सई कहता है, आप देखिए ना, आप कंफर्टेबल हैं तो अच्छा ही लग रहा होगा। जिसके बाद वो अपनी बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स पर हाथ रखकर शीशे में बार-बार देखती है। जिसके बाद वो सई को नहीं छोड़ती और फिर सई से पूछती है, क्योंकि सई इंटरेस्टेड ही नहीं होता। वो यहाँ पर ये पूछती है कि बताओ मैं कल वीकेंड के बाद में क्या पहनूं अरमान? सई उसकी तरफ देखता भी नहीं, लेकिन अरमान कहता है क्या क्या है तेरे पास? वो बताती है मेरे पास एक नीला सूट और साड़ी है। जिसके बाद अरमान कहता है देख लो, जो मन करे पहन ले। लेकिन उसके बाद यहाँ पर kritika sai ketan राव से पूछती है कि सई ये तो बता नहीं रहे, तुम बताओ ना मैं क्या पहनूं। सई शर्मा जाता है और वो कहता है कि आपको जो सही लगे आप वो पहन लीजिए। लेकिन फिर kritika पूछती है तुम्हारे अकॉर्डिंग मैं किसमें ज्यादा अच्छी लगूंगी, साड़ी में या सूट में? दोस्तों जानबूझकर जा जाकर ये लोगों से पहले खुद पूछती है मैं कैसी दिख रही हूँ, कैसी लग रही हूँ, और अगर सामने वाला बोल दे कि आप सुंदर या अच्छी लग रही हो तो ये मलिक परिवार उसका मुद्दा बनाकर उस इंसान को नेशनल टेलीविजन पर जलील करता है। आप क्या कहेंगे इस खानदान के लिए? कमेंट्स में आप ऐसे लोगों के बारे में जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें अगर आपके अकॉर्डिंग ये लोग गलत हैं और विशाल सही था।